मन अति सुन्दर में भोले बाबा ने उनके भक्तों को सताने पर रानी को दिये सजावा कहते हैं, ना जब भक्त को तकलीफ होता है, तो भगवान को भी तकलीफ होता है, और भोले बाबा जितना जल्दी सब का मनो कामना पूरा करते हैं, नाराज होने पर उसको उतना ही बहुत बड़ी सजा भी देते हैं और रानी को बहुत बड़ी सजा मिल चुका है। बहुत बड़ी सजा मिल चुका है। मैं एक रानी हूँ फिर पूरे परिवार वाले और बाबा कहते हैं कि तुम्हें उसमें पैर रखना ही पड़ेगा। तुमने जो पाप किया है राधिका को काफी ज्यादा परेशान करके राधिका को जूठा दंड देखके तुमने जो परेशान किया है। बाबा का आदेश है कि अब तुमको इस परीक्षा में तुमको भाग लेना पड़ेगा और अपने पापों का प्रस्चित करना पड़ेगा। जिस तरह से राधिका की कोई गलती नहीं थी। फिर भी उसने उस परीक्षा में भाग ली और अपने पापों का प्रस्चित की। उसी तरह से तुमको भी अपने पापों का प्रस्चित करना पड़ेगा। ये सब क्यों हो रहा है। फिर सबको पता चलता है कि ये भोले बाबा का चमतकार है फिर राधिका हाथ जोडती है और भोले बाबा से कहती है कि बाबा मैं आपकी बहुत बड़ी भगत हूँ। मैंने आज तक आपसे कुछ नहीं मांगा। आप रानी जी को जीवित कर दीज रानी जी को माफ कर दीजिए मुझे रानी जी से कोई अब प्रॉब्लम नहीं है। रानी जी सुधर चुकी है अब रानी जी ऐसा गलती आगे से नहीं करेगी। रानी भी कहती है कि बाबा मुझे माफ कर दीजिए मैं आज से आपका पूजा करूंगी और कभी भी मैं किसी क तकलीफ नहीं दूंगी जब रानी ऐसा कहती है तो फिर उसको मुक्ती मिल जाती है और फिर वहर रानी के तरह खड़ी हो जाती है